जय श्री हरि। Spiritual gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। सावन का महीना महादेव को समर्पित होता है और इस पवित्र महीने में भगवान शिव की उपासना की जाती है। भगवान शिव के उपहार स्वरूप इस बार सावन का महीना करीब दो महीने का रहने वाला है और शिव भक्तों को मिला है मौका दो महीने तक भगवान शिव की सेवा करने का। इस बार सावन में आठ सोमवार पड़ेंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार सावन का महीना 58 डेज का होगा। सावन मास की शुरुआत 4 जुलाई 2023 से होगी और इसका समापन 31 अगस्त 2023 को रहेगा। कहा जा रहा है कि यह शुभ संयोग 19 साल के बाद बना है कि अधिक मास की वजह से सावन माह दो महीने का हो गया है। 15 जुलाई को शनिवार को भोले बाबा पर जल चढ़ाया जाएगा, यानी कि शिवरात्रि का पर्व मनाया जाएगा। 18 जुलाई से 16 अगस्त तक अधिक मास रहेगा, जिसको मलमास भी कहा जाता है। यानी कि इस बार सावन में भगवान शिव के साथ साथ भगवान विष्णु की भी कृपा प्राप्त होगी। वैदिक पंचांग की गणना सौर मास और चंद्रमास के आधार पर की जाती है। चंद्रमास तीन सौ चौवन दिन का होता है और सौर मास तीन सौ पैंसठ दिन का। ऐसे में 11 दिन का अंतर आ जाता है, जिससे कि हर तीन साल के अंदर यह अंतर 33 दिन का हो जाता है और अधिक मास का निर्माण हो जाता है। इस बार सावन एक की बजाय दो महीने का होने वाला है। सावन सोमवार का क्या महत्व है? कहा जाता है कि जो व्यक्ति सावन के सोमवार का व्रत करता है उसके वैवाहिक जीवन में खुशहाली बनी रहती है, साथ ही जीवन में सुख समृद्धि की कमी नहीं रहती। तो इस सावन के महीने में आपको आठ दिन मिलेंगे सावन सोमवार का व्रत रखने के लिए। सावन के महीने में भगवान शिव पर धतूरा, बेलपत्र, चावल, चंदन, शहद आदि जरूर चढ़ाना चाहिए। सावन के महीने में की गई पूजा से भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। इसके अलावा सावन के सोमवार का व्रत करने से कुंडली में चंद्रमा की स्थिति भी मजबूत होती है और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। बहुत से लोग जो 16 सोमवार का व्रत करने की इच्छा रखते हैं तो उनके लिए भी सावन का महीना बड़ा ही शुभ है। 16 सोमवार के व्रत सावन के महीने से उठाए जाएं तो अच्छे रहते हैं। इसके साथ ही साथ प्रदोष व्रत का संकल्प भी सावन के महीने से ही लिया जाता है। अब सावन के महीने में कैसे करें भोलेनाथ की पूजा कि भगवान प्रसन्न हो जाएं, आइए जानते हैं। सुबह उठकर दाहिने हाथ में जल लेकर व्रत करने का संकल्प लें और शिव शंभू की आराधना करें। सावन के माह में ज़्यादा से ज़्यादा भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। हर सोमवार भगवान शिव का पंचामृत के साथ अभिषेक करें। प्रसाद के रूप में ज़्यादा से ज़्यादा सफ़ेद रंग की मिठाई का भोग भगवान शिव को लगाएं, क्योंकि भोलेनाथ को सफ़ेद रंग बहुत प्रिय है।
प्रत्येक सोमवार शिव चालीसा के साथ पूजा की शुरुआत करें और आरती के साथ पूजा का समापन करें। सावन माह 2023 में कौन से व्रत और त्यौहार आने वाले हैं, आइए जान लेते हैं। 4 जुलाई 2023 मंगलवार को सावन का महीना आरंभ हो रहा है। उसके बाद 13 जुलाई 2023 गुरुवार को होगा कामिका एकादशी का व्रत। 14 जुलाई 2023 शुक्रवार वाले दिन सावन प्रदोष व्रत रहेगा। 15 जुलाई 2023 शनिवार को श्रावण महाशिवरात्रि जल अभिषेक होगा। 17 जुलाई 2023 सोमवार को सावन मास में सोमवती अमावस्या रहेगी। 29 जुलाई 2023 शनिवार को पद्मिनी एकादशी का व्रत रहेगा। 30 जुलाई 2023 रविवार को अधिक मास प्रदोष व्रत रहेगा। 1 अगस्त 2023 मंगलवार को अधिक मास सावन पूर्णिमा रहेगी। 12 अगस्त 2023 शनिवार को परम एकादशी का व्रत रहेगा। 13 अगस्त 2023 रविवार को अधिक मास प्रदोष व्रत रहेगा। 16 अगस्त 2023 बुधवार वाले दिन अधिक मास सावन पूर्णमासी होगी। 19 अगस्त 2023 शनिवार को हरियाली तीज का त्यौहार मनाया जाएगा। 21 अगस्त 2023 सोमवार को नाग पंचमी होगी। 27 अगस्त 2023 रविवार को पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा जाएगा। 28 अगस्त 2023 सोमवार को प्रदोष व्रत रहेगा। 30 अगस्त 2023 बुधवार को होगा रक्षाबंधन। 31 अगस्त 2023 गुरुवार को होगी पूर्णिमा। सावन का महीना 31 अगस्त 2023 को समाप्त हो जाएगा।
सावन माह से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां आपके लिए इस Video में लाने का प्रयास किया गया है। आशा करती हूँ Video आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। तो प्लीज़ मेरी Video को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय श्री हरि।